हलो फ्रेंज वेलकम डू चैनल हैडी दर्थ और दुबारा से आपके साथ मिल रहे हैं आज और यह जो वीडियो भी आपके लिए लेके आए हैं यह वो वीडियो है यह उसकर की वीडियो है जो माक्सिमम लोग डूलते रहते हैं कई बार हम इंवेस्टमेंट के लिए डूलते सबसे पहले बात करेंगे लोकेशन की अगर लोकेशन की बात करें तो बहुत अच्छी एंश-21 जो है हम से सिरफ 500 मीटर दूर है हम वाकिन यहां से एंश-21 की तरफ जा सकते हैं तो एक सबसे मेजर जो पॉइंट है लोकेशन रहता है क्योंकि बनते हैं लोट साइज यह वा सबसे अच्छी चीछ है उस 500 में भी आपको जितने आपके राइट और लेफ्ट जो है सारी मार्केट है बेजर ली मार्केट रोड की ओपर यह वन भी एच के हैं आपकी सारी डेली नीज की चीज़े आपको जो रिकॉर्मेंट्स रहती है वो सारी चीज़े इस रोड पर मि मिलेंगी वाटेबर आपकी डेली नीज है वाटेबर आपने वेजिटेबल लेने हैं या आपको और भी कोई चीज लेने हैं तो सारी चीज़े आपको यहां पर मिलेंगी सोसाइटी की बात करें फ्रेंट्स सोसाइटी गेटर रहेगी 24-7 इसमें आपको security मिलेगी और उसके साब से भी हम सेक्योरिटी को जो है मेजरली लेके चल रहे हैं तो सेक्योर्टी आपको रहेगी सेकंडी जो आता है वो आता है कि सोसाइटी के अंदर जो वाइरिंग है जो पर वीजन सब कुछ अंडर ग्राउंट है और अब अगर फ्लैट की बात करें तो फ्लैट का इसे रहें तो सबसे पहले यह आपकी एंडरिश रहीगी इस तरह से और शेट्रा रहे गी ऐस में आपको तरब से करके दीजा रही है इस तो सब्सक्राइब और के तो रहे है इनिशिली जस्ट हमने भी सेंफल फ्लैट तियार त्यों पोशीश कर रहेंगे हम आपको सुमें मेरे पास जो ऑक्सन्स बाचे इनिशिए प्रójक परू तो एक बहुत अच्छा यह वो स्टूडियो वाली आपको फील नी देगा जो सबसी अच्छी बात है कि स्टूडियो अपार्टमेंट बहुत चोटे हो जाते हैं उसमें आपका सोफा अरिया बहुत ही कम रहता है तो इसमें आपका सोफा अराम से फाइव सेटर सोफा अपना यहां पर प्लेस कर सकते हो और बहुत अच्छी सिटिंग यहां पर बना सकते हो तो फाइव सेटर सोफा की प्रॉपर यहां पर स्पेस रहेगी फ्रेंट्स यह बॉल जो आप देख रहे हो इस वाल पर आपको बॉल पेपर लगा के मिल रहा है बिल्डर की करब से ही आपको बॉल पेपर लगा के दिये जा रहा है डाउन सेलिंग बुड भी सेम अज इस जैसे आप देख रहे हो विद अ को फिनिश यह आपको ड्राइंग अपनी डाउन सेलिंग रहेगी को फिनिश के साथ और इस तरफ पकर आप देखते हो तो आपको एक पार्टिशन दी जा रही यहां पर अची चीज़ दे खिए है रहेगी आपको इसके ऑपर जो और ग्रेन रहे आपके बली हूं-पं नटेढ़ इसके सुनिश की क्योंकि kitchen आपकी जितनी सुंदर देखे है क्योंकि open kitchen trendy है तो जितनी आपकी सुंदर देखे है उतना अच्छा रहता है तो पहले ग्रेनाइट की finish बहुत अच्छी है इसके साथ टाइल का combination जो आप देख रहे हो बहुत संदर यूज किया गया है soundproof इसमें आपको प्रविजन जो required होते हैं वह सारे किये होते हैं अगीन चाहे हम वन वीज के ले रहे हैं लेकिन सबसे अच्छी चीज है जो majorly required होता है यहां पे kitchen में भी एक ventilation window प्रोपर मिलेगी आपको चिमन के लिए चिमनी के लिए आपको अल्रेडी वाल होल दिया गया हुआ है तो यह दोनों प्रविजन साथ में तो अभी आपको लेके चलूंगा अपने रूम की तरफ लेकिन सबसे major जो रहता है वन वीज के वे रूम का साइज ना बहुत चोड़ा रहता है आपका बैट लगाते ही स्पेस खत्म हो जाती है लेकिन इस वन वीज के की सबसे खास चीज है इसके रूम का साइज जिसकी वज़ा से आप यह बाए करोगे मैं आपको मिल जाएगा सेम यही डौर आपको मिलेगा और अब जड़ा साइज को आप देखिए इतना स्पेशियस यह रूम है इतना अच्छा इसका साइज है कि आप देखते ही कहोगे कि एक्चुली में आप और आम से हाँ पर अपना तीन चेर और एक टेवल एरेंज कर सकते एक बहुत अच्छी sitting bedroom में भी आप arrange कर सकते हो जो आपको कभी भी feel नहीं होगा कि आपका room का size बहुत compact है और इसके साथ साथ इसमें अगर utilization की बात की जाए सबसे पहले तो आपको dressing बिल रहा है एक बहुत सुन्दर dressing builder की तरफ से ही बना के दिये जा रहा है और Elmira की बात मै तो आपकी बहुत सी चीज है storage के लिए space होनी चाहिए तो storage के लिए आपको बहुत अच्छी space मिल रही है बहुत अच्छी storage दी जा रही है और अगर down ceiling देके again with the core finish आपको down ceiling मिल रही है और friends सबसे major आपको एक चीज अगर बताऊं तो maximum जो room में bed का size यूज किया जाता है वो king king size bed लगा हुआ तो space उसके बाद भी 32 x 32 की tile है तो 3 complete tile पीछे चूट रही है मतलब almost 8-5 का space आपके bedroom bed के लगने के बाद है मतलब यह 15 x 12 x 15.5 के अप्रोक्स की कमरे का size होना चाहिए तो friends इसके साथ आपका रहेगा attached washroom washroom में अभी वैसे fittings नहीं लगी है लेकिन अगेन अगर मैं size की बात करूँ तो अपने आप में बहुत अच्छा की size रहेगा washroom size बहुत अच्छा है इसमें आपको सारी fittings जो है branded मिलेंगी आपको proper exhaust के लिए window दी गई है इस पे बहुत अच्छा exhaust रहेगा और अगर इन बाक आता है पीशे आपका washing area washing area अगेन आपका अच्छा size का रहेगा एक बड़े अच्छे size का रहेगा आप अराम से washing machine रखें अपनी washing कर सकते हो उसके साथ washing machine के साथ आपकी एक और दो bucket की space यहां पे रहेगी और इस तरब से भी आपको अगर आप देखोगे तो daylight के लिए और air circulation के लिए यहां पर रूम में भी space है कि आपका रूम जो है वो उसमें daylight और जो हवा है वो हमेशा क्रोस रहते हैं तो क्रोस बैंटिलेशन रहेगी एक अच्छा layout जो वन भी इसके का हम डूलते रहते हैं वो यह बन भीज के हमें देगा I hope यह वन भीज के आपको बहुत के और अलग-अलग budget के गर आपके लिए लेकर आते हैं ताकि जो भी आपकी requirement है उसको हम match कर पाएं उसको हम fulfill कर पाएं हमेशा आपकी कोशिश रहती है और अगर आप कुछ ऐसा चाहते हैं कोई particular गर आप डूल रहे हैं जिसमें हम आपकी help कर सकते हैं तो आप through the messages और नीचे हूश हूश अरहे हैं जो झाएं प्रयव लें